नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान जब भी बिहार में आते हैं बड़ा खेला तो हो ही जाता है और केंद्रीय मंत्री चर्चे का विषय भी बने रहते हैं। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव नजदीक है, इसे मद्देनजर रखते हुए कई बड़ी बातों का क्यास और बाजारें लग चुकी है। आपको बता दें, इन दिनों जीतन राम मांझी का भी लगातार चिराग पासवान पर हमलावर होना बड़ी बातों को बयां करता है। आखिरकार किसके इशारों पर जीतन राम मांझी आए दिन बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं। इस दौरान एक और खबर निकलकर सामने आई कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के पिताजी के यानी स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की मूर्ति के साथ आपत्तिजनक व्यवहार किया गया, जिसके बाद ये सूचना मिलते ही वहां मूर्ति को फिर से तैयार की गई। लेकिन केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान और उनके स्वर्गीय पिता रामविलास पासवान जी के आए दिन मूर्तियों के साथ इस तरह से खिलवाड़ होता है, कभी नेम प्लेट के साथ खिलवाड़ होता है तो कभी चिराग पासवान के कार्यों को लेकर बड़े बयानबाजी सामने आते हैं। इसमें कहीं ना कहीं बड़ी बात हो जाती है या फिर बड़ी साजिशों का बाजार और कहा जाए तो क्यासों का बाजार लग जाता है। और यही कारण रहा कि चिराग पासवान को अब बड़ी सिक्योरिटी दे दी गई है और ये एक चर्चे का विषय बन गया। आखिरकार चिराग पासवान को इतनी बड़ी और इतनी सख्त प्रशासन के साथ रहना क्यों पड़ गया, ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है। तो आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिरकार पूरा मामला क्या है। केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान की सुरक्षा में बढ़ोतरी की गई है। अब उनको सीआरपीएफ की जेड कैटेगरी की सिक्योरिटी दे दी गई है। इससे पहले उनको एसएसबी कमांडो उनकी सुरक्षा का जिम्मा संभाल रहे थे, पर अब उनको सीआरपीएफ के कमांडो सुरक्षा देंगे। वहीं गृह मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार आईबी इनपुट के आधार पर सुरक्षा आकलन के बाद केंद्रीय मंत्री को सुरक्षा बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। जानकारी के अनुसार जेड कैटेगरी में 33 सुरक्षा गार्ड चिराग पासवान के सिक्योरिटी में रहेंगे। इसके साथ ही 10 आर्म्ड स्टैटिक गार्ड उनके घर पर रहेंगे। वहीं 6 राउंड द क्लॉक पीएसओ और 3 शिफ्ट में आर्म्ड एस्कॉर्ट के 12 कमांडो, वाचर शिफ्ट में 2 कमांडो और 3 trained driver round the clock भी रहेंगे। यानी साफ तौर पे जाहिर होता है कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के लिए बड़ी सिक्योरिटी का प्रावधान सामने आया है। लेकिन आखिरकार इतनी बड़ी सिक्योरिटी चिराग पासवान को क्यों दी जा रही है? हालांकि न सिर्फ उनके साथ बल्कि उनके घर पर भी सुरक्षा कर्मी को तैनात किया जा रहा है। गौरतलब है कि चिराग पासवान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। वहीं लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख चिराग पासवान खुद को पीएम मोदी का हनुमान बताते हैं और पहली बार केंद्रीय स्तर पर बड़ी जिम्मेदारी मिली है। केंद्र की एनडीए सरकार में लोक जनशक्ति पार्टी के 5 सांसद हैं, इनमें चिराग पासवान ही मंत्री बने हैं।
चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी वर्ष 2014 से ही पीएम मोदी सरकार का हिस्सा है, लेकिन नरेंद्र मोदी के दो टर्म में उन्हें कोई बड़ी ज़िम्मेदारी नहीं दी गई थी। बताया जा रहा है कि कुछ समय पहले आईबी ने चिराग को लेकर एक थ्रेट रिपोर्ट केंद्रीय गृह मंत्रालय को सौंपी थी और उसको देखते हुए उनकी सुरक्षा बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि चिराग पासवान लगातार अपनी पार्टी के विस्तार के लिए काम कर रहे हैं। बीते छह महीने में कई मौके ऐसे भी आए जब उन्होंने अपनी ही सरकार के विरोध में आवाज़ उठाई है। कोटे में कोटा को लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर सरकार से अलग जाकर इस आदेश का विरोध किया था, जो काफ़ी चर्चे में रह रहा था। वहीं आपको बता दें, अब केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के सिक्योरिटी को लेकर भी काफ़ी सख्ती से देखा जा रहा है। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान की सिक्योरिटी टाइट कर दी गई है, न सिर्फ़ उनके साथ बल्कि उनके घर पर भी सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया है। कई बड़े कहा जाए तो प्रावधानों को जारी किया जा रहा है। लेकिन आखिरकार जो सवालों का घेरा था कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान को इतनी सिक्योरिटी की ज़रूरत क्यों पड़ गई, तो बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी से लेकर कई लोगों की नज़रें उन पर रहती है। मोदी के तो हनुमान भी माने जाते हैं केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान। मोदी का 2014 से वो हिस्सा रहे हैं, मोदी के साथ वो चलते हैं, मोदी के विचारों पर चलते हैं। आपको बता दें, गृह मंत्रालय में चिराग पासवान के लिए एक लेटर जारी हुआ, जिसको मद्देनजर रखते हुए उनकी सिक्योरिटी को टाइट कर दिया गया है। हालाँकि अब विपक्ष इस पे जमकर बवाल भी करेंगे। हो सकता है केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान अभी काफी ज्यादा अपने कार्यों को लेकर एक्टिव हो गए, जिस तरह से आए दिन वो विदेशी यात्रा भी कर रहे हैं और आए दिन भारत और बिहार के विकास की बड़ी बड़ी बातें भी कर रहे हैं। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव भी नजदीक है। इन सबको मद्देनजर रखते हुए मंत्रालय से उन्हें जो सिक्योरिटी का प्रावधान दिया गया है, ये बड़ी बात हो जाती है। तो आज के लिए इतना ही। ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।